हेलो दोस्तों, this is Vishakha Dagar coming up with next round of let us explain. Market तो हम सभी जाते हैं और अगर आज से 10 या 15 साल पीछे जाया जाए तो जब मार्केट जाते थे तो सिक्के या कागज़ के नोट से हम चीज़ें खरीदते थे। चीज़ें आज भी खरीदते हैं, पर अब जब से डीमोनेटाइजेशन हुआ और लॉकडाउन लगा, अब पैसे हम ऐसे नहीं अदा करते। अब हम फ़ोन निकालते हैं, पेटीएम निकालते हैं, भीम निकालते हैं और क्षण भर में बस उसके पैसे दे देते हैं। ये जो रिवोल्यूशन हुआ इसे डिजिटल रिवोल्यूशन कहा गया कि आप डिजिटली पैसा पे कर सकते हैं। देन बट एक और चेंज आया बीच में, दैट इज Cryptocurrency. वो था तो डिजिटल मीन्स ऑफ पेमेंट ही, बट उसमें टेक्नोलॉजी अलग यूज़ होती थी। दैट इज आपकी Bitcoin टेक्नोलॉजी और क्रिप्टो टेक्नोलॉजी यूज़ होती थी। ये क्या है, क्यों है, ये मैं पहले ही वीडियो में डिस्कस कर चुकी हूँ, बट आज की न्यूज़ में हम डिस्कस करेंगे digital currency introduce by the RBI. तो RBI जो कि हमारा सेंट्रल बैंक है, वो एक नई तरीके की डिजिटल टेक्नोलॉजी या digital currency लेकर आ रहा है। ये क्या है, क्यों है और इससे क्या फ़र्क पड़ने वाला है, इसके बारे में आज के सेशन में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। Now let us move ahead. तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं तो न्यूज़ के बारे में बात करते हैं, और न्यूज़ यही है, digital currency जो कि सून रियलिटी बन जाएगी because of RBI is currently working on it. तो सवाल ये बनता है कि digital currency क्या होता है, जिसकी थोड़ी थोड़ी मैंने आपको बता दी है। तो उसको जानने से पहले सबसे पहले हम जानेंगे करेंसी क्या होती है, क्योंकि आज से कई साल पहले करेंसी नहीं होती थी, लोग बार्टर सिस्टम करते थे कि देखिए इनको अगर मछली चाहिए और उनको चाहिए मीट, तो ये उनको मछली देंगे, इन रिटर्न इनको इनसे मीट मिल जाएगी। So this was a barter system, but इसमें बहुत प्रॉब्लम थी। क्यों? इसमें डबल कोइंसिडेंस ऑफ डिमांड चाहिए। अगर बाय द वे इनको शूज चाहिए, अब इनके पास जूते तो है नहीं, तो ये मार्केट में किसी ऐसे इंसान को ढूंढेंगे जिसके पास जूते हों और साथ में उसको मीट की डिमांड हो। इसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम हो जाती थी। जिसके बाद एक टोकन करेंसी सिस्टम आया कि कोई ज़रूरत नहीं है, अगर बाय द वे अपना मीट बेच रहे हैं उसके लिए दस रुपये मिल जाए, राइट। अभी दस रुपये अपनी जेब में रखेंगे और जिस भी दुकान पे जाएंगे वो मे बी पाँच रुपए के पहले जूते मिलते होंगे, पहले मिल जाते थे पाँच रुपए में, ये बड़ी बात नहीं थी। पाँच रुपए में जूते लिए, बाकी पैसे अपने जेब में, and then store of value हो गई। क्यों? क्योंकि पहले कम ज्यादा का नाप तोल होता था, चल ठीक है दो किलो ले ले, वो सब मिलने चाहिए थे। अब डिमांड मिलने की जरूरत नहीं है, आपका सामान बिका, कुछ पैसे आपने जेब में रख ली, अब आप उसे इन्वेस्ट भी कर सकते हैं, जिससे मार्केट बड़ा हो गया, इन्वेस्टमेंट पोटेंशियल बढ़ गई और हमारी इकोनॉमी का साइज बढ़ गया। टू बी फेयर, वो जो छोटे छोटे करेंसी नहीं होती, छोटे छोटे नोट्स और बैंक नोट्स की वजह से अब इकोनॉमी इतनी बड़ी हो चुकी है। पर वो जमाना था नोट्स का, अब जमाना है digital currency का। Digital currency जब आप इलेक्ट्रॉनिकली ट्रांजैक्ट करते हो, स्टोर करते हो, क्रिएट कर सकते हो और साथ में ट्रांसफर कर सकते हो।
उसी digital currency का एक तरीका है Bitcoin या फिर किसी भी तरीके की Cryptocurrency. Cryptocurrency क्या होती है I have already discuss in the video, इसमें हम डिस्कस नहीं करेंगे। RBI भी इसी तरीके की एक Cryptocurrency introduce करने जा रहा है, that is central bank digital currency, जिसको सीबीडीसी कहा जाएगा। थोड़ा सा देखे जाएं तो Cryptocurrency के जो features होते हैं वो इसमें देखे जाएंगे कि डिसेंट्रलाइज लेजर होता है, इसमें डिसेंट्रलाइज लेवल पे काम होता है, पीयर टू पीयर नेटवर्क होता है। मतलब इसमें यूजुअली जो पुरानी Cryptocurrencies होती हैं उसमें सेंट्रल बैंक रेगुलेट नहीं करता, नहीं, पीयर टू पीयर नेटवर्किंग पे डिपेंड करता है ये। ये सारे के सारे features होते थे, इसमें इंटरमीडिएटरीज बहुत कम होते हैं। अभी आप पेटीएम से ही ट्रांजैक्शन करते हैं, देन दिस इज यू, आपको कुछ खरीदना है इमेजिन मिंत्रा से, तो आप एक बीच में एक इंटरमीडिएटरी यूज करते हैं। आप पेटीएम से पेमेंट जरूर कर रहे होंगे, बट आपका बैंक लिंक्ड होता है वो आपका फोन नंबर, उससे आप मिंत्रा को पैसे ट्रांसफर करते हो। तो क्या होता है, इसमें इंटरमीडिएटरीज होते हैं, बट Cryptocurrency में उसकी जरूरत नहीं होती। बस there is one creator and once they are creative वो पब्लिक डोमेन में चले जाते हैं। तो ऐसे केस में क्या होता है, आप सीधा ट्रांजैक्शन करते हो। इससे क्या होता है, आपका टाइम भी बचता है क्योंकि इससे डिपेंडेंस खत्म हो गई, और आपकी कॉस्ट भी बच जाती है, बिकॉज ये जो गेटवेज क्रिएट करते हैं ना, ये इसकी कीमत आपसे मांगते हैं। And this is the most important thing, cryptocurrency इतनी ज्यादा आजकल हवा में है, इसीलिए अगर आप ये समझ चुके हैं तो आगे का सेशन आपके लिए बहुत आसान होगा। That is understanding why do we need this, हमें Cryptocurrency क्यों चाहिए। तो सबसे पहला जो मुद्दा है that is cash economy. India की कैश इकोनॉमी बहुत बड़ी है, हमारी cash is to GDP ratio बहुत ज़्यादा है, nearly 75% and more than that transaction हमारी आज भी कैश में होती है। इसका असर ये होता है, इससे ब्लैक मनी ट्रांसफर करना आसान होता है, ब्राइबरी आसानी से दी जा सकती है, बिकॉज अकाउंटिंग डिफिकल्ट हो जाता है। साथ में प्राइवेट करेंसीज या प्राइवेट Cryptocurrencies के बहुत ज़्यादा नुकसान देखे जा सकते हैं। जैसे RBI ने तो 2018 में इसे बैन करने की बात की थी, जो सुप्रीम कोर्ट ने लेटर ऑन हटा दिया था। बट मुद्दा था ये, बिकॉज प्राइवेट करेंसीज क्या होती हैं, कोई रेगुलेट तो नहीं कर रहा, सेंट्रल बैंक रेगुलेट नहीं करता है। अगर वो अचानक उनकी सप्लाई ज़्यादा हो जाए तो उनकी कीमत कम हो जाएगी, और अचानक डिमांड ज़्यादा बढ़ गई तो क्या होगा, कीमत बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। और ऐसा हुआ भी है, 2014 में हुआ है, 2018 में हो चुका है, और उसके बाद भी। और अचानक कीमत ऊपर नीचे जाने से इकोनॉमी में वोलैटिलिटी बढ़ जाती है। अगर बाय द वे ये किसी एक कंपनी के स्टॉक टाइप है तो इकोनॉमी हैंडल कर सकती है, बट पूरी की पूरी कंट्री जिस करेंसी पर डिपेंड कर रही है, अगर वो ऊपर नीचे होगी तो क्या हाल होगा।
आपको पता है ना, इन्फ्लेशन होते हैं, जब हमारी करेंसी के दाम इधर उधर होते हैं तो सरकारें बदल जाती हैं। आप कितना भी कह ले करप्शन से सरकार गिरती है, बट प्याज के दाम डिसाइड करते कि कौन सी सरकार अगली बार आएगी। तो सबसे पहला जो मुद्दा है एग्जिस्टिंग करेंसी का, वो है वोलेटिलिटी। बहुत ही ज्यादा वॉलेटाइल होते हैं because of no central regulation. साथ के साथ क्योंकि एनोनिमिटी इसका नेक्स्ट फंक्शन होता है कि किसने किया, क्या क्रिएट किया, पैसे किसके पास गए, कोई कंट्रोल नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से अक्सर ये मनी मनी लॉन्ड्रिंग में यूज हो सकता है, साथ में ड्रग ट्रैफिकिंग में यूज हो सकता है, मनी लॉन्ड्रिंग, ड्रग ट्रैफिकिंग और साथ साथ में लाइक चाइल्ड ट्रैफिकिंग। बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जहां पे पैसा नहीं जाना चाहिए। RBI इसी वजह से बहुत ज़्यादा परेशान थे कि हम Cryptocurrency को रेगुलेट नहीं कर सकते और वो एक तरह की वोलेटिलिटी और साथ में फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स क्रिएट कर सकती है। तीसरा रीज़न हमारे पास था global stage. Globally most of the countries ये प्रमोट कर रही हैं। आप यूएस फेडरल रिजर्व ले लीजिए, चाहे यूरोप का यूरोपियन कमीशन के इनिशिएटिव ले लीजिए। इनफैक्ट 80% of the 66 known central bank इसके बारे में बात कर रहे हैं, इंक्लूडिंग चाइना। तो कोई इस रेस से बाहर नहीं रहना चाहता and that is something India is also considering. तो पहले ये तीन रीजन हो गए, इसके बाद भी हमारे पास वजह है, जैसे मैंने डिस्कस किया कि इससे टाइम कम होता है, कॉस्ट कम होती है क्योंकि इंटरमीडिएटरीज नहीं होते। कॉस्ट इसीलिए भी कम होती है क्योंकि नॉर्मल जो आपके नोट्स बनते हैं उसको प्रिंट करने में, उसको स्टोर करने में और उसको डिस्ट्रीब्यूट करने में पैसा लगता है। अब डिजिटल इकोनॉमी या digital currency अगर प्रमोट होगी तो उस केस में ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सो इसलिए कॉस्ट कम हो जाएगी। साथ में फाइनेंशियल इंक्लूजन प्रमोट होगा। और फाइनेंशियल इंक्लूजन क्यों प्रमोट होगा, ये देखिए ना, इंटरमीडिएटरीज नहीं है। मुझे पैसा चाहिए, मुझे लोन चाहिए, तो मुझे एटलीस्ट आसपास बैंक होना चाहिए। रूरल एरियाज में बैंक आसानी से ब्रांच नहीं खोलते, इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर खोलेंगे कस्टमर सिर्फ कुछ, पर digital currency में उसकी नीड कम हो जाती है, इसीलिए इसे फाइनेंशियल इंक्लूजन आ सकता है। साथ में मॉनेटरी पॉलिसी ट्रांसमिशन इससे आसान हो जाएगा। RBI इंटरेस्ट रेट चेंज करता है, इंटरेस्ट रेट चेंज करता है रेपो रेट और आपके रिवर्स रेपो रेट के थ्रू, बट वो ट्रांसमिशन मुश्किल होता है बिकॉज बैंक सुनते नहीं है, वो रेट कम नहीं करते, इसलिए लोन सस्ते नहीं होते और लिक्विडिटी कंडीशन सेम रहती है। But in this case RBI को बैंक से डिपेंडेंट कम हो गई, सीधा जो आपका सेंट्रल बैंक है, ये आपका सेंट्रल बैंक हुआ, राइट। इस केस में बैंक इंटरमीडिएटरी है ही नहीं ना, सीधा वो कस्टमर्स को मनी सप्लाई कर सकता है। तो जब लिक्विडिटी ज्यादा हो जाएगी तो कंट्रोल कर लेगा, कम हुई तो बढ़ा देगा। ऐसे केस में क्या हुआ, ट्रांजैक्शन सीधा हो गया, बैंक से डिपेंडेंस कम हो गई, देखिए इंटरमीडिएटरी कम हो गए। आप एक बार Cryptocurrency की बेसिक फीचर समझ गए, ये आसान हो गया।
And next function is instrument of sterilization and regulation. अब इसके लिए आपको स्टरलाइजेशन समझना होगा। उसके लिए आप एक सिनेरियो समझेंगे। एग्जाम्पल, कभी आपका रुपी डेप्रिशिएट हो गया, अचानक रुपी की वैल्यू कम हो गई। रुपी की जब वैल्यू कम होती है तो हमारे एक्सपोर्ट इम्पैक्ट हो जाते हैं। जब हमारे एक्सपोर्ट इम्पैक्ट होते हैं तो हम कोशिश करते हैं रुपी की वैल्यू को रीस्टैब्लिश कर दिया जाए। रुपी डेप्रिशिएट इसलिए हो रहा है बिकॉज डॉलर की सप्लाई ज़्यादा हो चुकी है। अब डॉलर की सप्लाई को कम करने के लिए हम क्या करेंगे, हम डॉलर को वापस खींचना शुरू करेंगे। जब डॉलर को खींचते हैं तो रुपी की सप्लाई वापस बढ़ जाती है। तो इट इज़ गुड कि डॉलर की सप्लाई कम हो रही है तो रुपी की वैल्यू बढ़ जाएगी, बट साथ के साथ इन्फ्लेशन के चांसेस बढ़ जाएंगे, क्योंकि रुपी अगर इकोनॉमी में गया तो इन्फ्लेशन हो जाएगा। उससे बचने के लिए RBI क्या करता है, वेरियस मेजर्स लेता है कि रुपी वापस आ सके, जैसे बॉन्ड्स वगैरह। वो बॉन्ड्स बेचना शुरू करता है और रुपी वापस लेना शुरू कर देता है। इस पूरे प्रोसेस को स्टरलाइजेशन कहते हैं। इनिशियली या फिर इससे पहले बैंक को बॉन्ड्स की जरूरत पड़ती थी, बट अब RBI को उनसे डिपेंडेंट खत्म हो जाएगी, बिकॉज वो सीधा रुपी को रेगुलेट कर सकता है कि उसकी डिमांड एंड सप्लाई क्या है। And that's why sterilization has become easy these days. RBI can easily control कि कितना पैसा जा रहा है, कितना जा रहा है, तो इन्फ्लेशन कंट्रोल कितना आसान हो जाता है RBI के लिए। And that is the reason we are promoting cryptocurrency. But कहानी सिर्फ यहाँ ख़त्म नहीं होती। अगर हम ऐसा करते हैं तो एट वन साइड बहुत सारी अच्छी खबरें सुनने को मिलेंगी, पर दूसरी तरफ हमारे लिए कुछ चैलेंजेस भी क्रिएट हो जाते हैं। And the challenges include anonymity. The principle of anonymity is still there because anonymity is the prime function of the cryptocurrency. और अगर एनोनिमिटी है तो पॉसिबिलिटी अभी भी है कि ये पैसा ड्रग ट्रैफिकिंग या टेररिज्म जैसे फंक्शन को सर्व करने के लिए यूज हो सकता है। साथ में नेक्स्ट इज डिजाइन पे काम करना। डिज़ाइन पे काम करना बहुत ज़रूरी है बिकॉज इसकी डिज़ाइन ऐसी होनी चाहिए कि इसकी रीच ज़्यादा हो, लोगों तक पहुंच सके, और साथ में इसके लिए आपको फॉरेन एक्सचेंज रूल्स और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी लॉज को बदलना होगा, बिकॉज वो अभी भी Cryptocurrency को रेगुलेट नहीं करते। तो दो चेंजेस ये लाने की ज़रूरत है। उसी के साथ आपको पार्शियल कन्वर्टेबल करेंसीज पे जो फ़र्क पड़ने वाला है उस पर काम करना होगा। पहले कन्वर्टेबल करेंसीज या फिर अगर आप बाहर से कुछ खरीद रहे थे और डॉलर में आपको पे करना था तो एक्सचेंज करना पड़ता था, उसके लिए RBI या किसी और रेगुलेशन से परमिशन की जरूरत पड़ती थी। पहले ये आसान था, पर Cryptocurrency में ये कैसे होगा इसका अभी भी कोई सोल्यूशन नहीं निकला है, तो उस पर काम करने की जरूरत है।
नेक्स्ट इज मॉनेटरी पॉलिसी पे इससे फर्क पड़ने वाला है, बिकॉज अब RBI के पास दो फंक्शन होंगे। एक तो नॉर्मल करेंसी को रेगुलेट करना जो कि नॉर्मल फॉर्म में है, जो आपके नोट्स हैं, आपका कैश है, या फिर आपके नॉर्मल जो डिजिटल ट्रांजैक्शन हो रहा है। दूसरा Cryptocurrency. तो इस वाले केस में, पहले वाले केस में जब आपके नोट्स वगैरह हैं तो वहां पे इंटरमीडिएटरी है, बट सेकंड केस में इंटरमीडिएटरी नहीं है। तो RBI कैसे इन दोनों को बैलेंस करेगा, ये एक सवालिया निशान खड़े कर देता है। इस पे काम करने की जरूरत है। साथ में बैंक डिपॉजिट मोबिलाइजेशन, ये सबसे बड़ा कंसर्न है। मैं अब तक आपको समझा रही थी कि इतने सारे बेनिफिट क्यों आए, बिकॉज इंटरमीडिएटरी चले गए हैं। बट ये इंटरमीडिएटरी बहुत इंपॉर्टेंट फंक्शन सर्व करते थे। ये जो इंटरमीडिएटरी होते थे, यहाँ से आपकी पब्लिक पैसे डिपॉजिट करती थी, इस डिपॉजिट को ये क्रेडिट में कन्वर्ट कर देते थे। पब्लिक अलोन, मे बी मेरे पास पचास हजार है, मैं कोई इतना बड़ा एसेट क्रिएट नहीं कर सकती बिकॉज शायद मेरे पास कोई इनोवेटिव आइडियाज भी नहीं है। बट जब इतने सारे लोग फिफ्टी के फिफ्टी के करके इकट्ठा करते हैं तो करोड़ों में पैसे हो जाते हैं, और कोई ना कोई एक बिजनेसमैन ऐसा जरूर होता है जिसके पास एक इनोवेटिव आइडिया होगा। बैंक उसे पैसा देता है और पैसे से पैसा बनता है। ऐसे हमारी इकोनॉमी रन करती है। बट इस केस में जब इंटरमीडिएटरी नहीं होंगे तो क्रेडिट क्रिएशन फंक्शन डिस्टर्ब हो जाएगा। उसका क्या, उसका क्या रास्ता? That is something we need to think about. And that is, हम कभी भी अपने सेशन को एक पॉइंट पे नहीं छोड़ते, we always talk about suggestions as well. तो let's go with suggestions. Suggestion is, first one is phased implementation of strategy. Please think about all the perspective. Monetary policy पे क्या फर्क पड़ने वाला है, बैंक पे क्या फर्क पड़ने वाला है और उसके क्या सोल्यूशन हो सकते हैं, इन पे सोचा जा सकता है। इसको प्रोटोटाइप की फॉर्म में एक के बाद एक लाया जा सकता है, जो कि RBI is already discussing in the same manner. Next is anonymity पे काम किया जा सकता है। If anonymity as a function अगर आपके काम को नहीं करने दे रहा है तो उसको हटा के नॉन एनोनिमिटी जैसे फीचर्स लाए जा सकते हैं, जिससे कि अकाउंटेबिलिटी और ट्रांसपेरेंसी बनी रहे। Now that is for all. आज की कहानी यहीं खत्म होती है। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया then like us, subscribe us and connect to us because we are present on various social media platform just to help you. Thank you so much.